कीबोड शॉटकट का यूज करना किसी भी सॉफ़वेर में स्पीड बढ़ाने के काम आता है आप अगर माउस से किसी मेन्यू में जाते हैं तो उतना ही टाइम ज्यादा टाइम यूज करते हैं जबकि आपके हाथ कीबोडस पे रहते ही आपकी जब क्या मेन्यू इस्थेम पीचर आपके स्पीड बढ़ाता है मैं जैसे के पिछले विडियो में बता रहा है कि आपको जैसे की ये टूल के कुछ कीबोड शॉटकट से जैसे कि आप T प्रेस करेंगे, खाली alphabet T keyboard में, तो आप type tool में आ जाएंगे, V से आप selection tool में आ जाएंगे, A से direct selection में आ जाएंगे, R से आप rotate tool में आ जाएंगे, और बहुत सारे keyboard shortcut है जो आप दीरीरीर इस्तमान करने से आपको आल सुपरें। यहां पर मैंने जैसे कि आपको एक बताया था कि W प्रेस करने से आप preview mode और दुबारे W प्रेस करने से आप normal mode पर आ जाएंगे, इसके इलावा मैं आपको एक कैसे कि आप किसी भी menu में जाएंगे, इनके आगे कुछ sub menus को keyboard assigned हो, keyboard shortcut assigned हो रखें जैसे कि open के लिए control हो है, export के control E है, save के लिए control S है, पर कुछ menus, sub menus ऐसे भी है, इनको assign नहीं हो रखा, जैसे margin and columns हो गए, और जैसे कि, बहुत सारे मतलब इसमें ऐसे लिए है, जिनको assign नहीं हो रखे, keyboard shortcut, तो उनके लिए, उनको keyboard shortcut assign करने का सबसे असान करीका, InDesign, Adobe ने दिया हुआ है, InDesign के अंदर, Edit में जाके, आप keyboard shortcut select कीजिए, आप अपने खुद नए keyboard बना सकते है, यहाँ पर अगर default set है, इसके अंदर page makers और quark express है, पर मैं आपको एक advice दूँगा, कि आप default ही रहने दीजिए, क्योंकि अगर आपने page maker और value यूज करते तो page maker shortcut काफी confusing हो जाएगा, default पर रहने दीजिए, और एक new set click किजिए, क्योंकि आप default में कभी set change नहीं कर सकते, new set पर click किजिए, आप इदर कोई भी एव नाम दे सकते, जैसे कि मैं भी दे रहेता है, NK shortcuts, okay पर press करेंगे, अब मैं बता दूँ, इसको okay कर दे के तले, windows में एक styles के अंदर, table styles है, मैं बहुत इस्तमाल करता हूँ, और इसको कोई shortcut नहीं मिला हुआ, तो अभी हम दे रहेते, edit में दुबारा keyboard shortcut पर जाते है, NK shortcut select करके, अब वो था windows के अंदर, तो ये windows में जाएंगे, and यहां पर styles के अंदर, table styles पर जाके, new shortcut पर कोई भी key assign कर देते है, जैसे कि मैं इसको alt, alt, t press कर देता हूँ, ये दिखा रहा है, unassign, unassign मितलब ये की अभी तक कैसी भी shortcut assign नहीं हुआ, अगर by mistake जैसे मैं control s तबार देता हूँ, control s, save करने का option है, तो ये बीचे दिखा देगा कि currently assign to, this मतलब किसी को assign कर रखा है, पर अभी हम इसको alt, t press कर देते हैं, ये unassign है, मैंने फिर assign पर click किया, और ये एक, इसको table style को key assign हो चुकिया, okay करके हम चेक कर देते है, alt, t, ये आगया table style, और भी जैसे की मैं बखा दूँ, keyboard shortcuts में, कुछ एक चीजे है, आपको, नाम से पता है, पर वो आपको नहीं पता कि, कहां मिलेगी, तो उसके लिए आप क्या कीजे, यहां पर show set है, इस पर click कीजे, ये word या normal notepad जो भी आपका word editor होगा, उसमें खुल जाएगी, अब मेरे को जैसे squash, squash का keyboard assign करना है, अब मेरे को नहीं पता वो का है, तो हम control F करके, इसमें search कर लेंगे, स्वाश, स्वाश, स्वाश दे रखा है, करेक्टर open type में, और यह दे रखा होगा, पैनल मेन्यू के अंदर, पैनल मेन्यू के अंदर, करेक्टर open style स्वाश, यह आ रखी है, अब यहां पर हमने देखा, पैनल, मेन्यू, अब यहां पर जैसे assign है, अब हम जाएंगे character styles, अब character styles, open types में, अब इसमें हम स्वाश देखेंगे, स्वाश, स्वाश, यह रहा, अब हम इसको भी assign कर सकते, मैंने इसको all test करके assign कर दिया, और इसे assign पर click किया, अगर मैं assign पर नहीं click करूँगा, तो assign नहीं होगा, पर मैं assign पर click करूँ, यहां पर आ गया, दिखा रहा है, अगर आप चाहे तो इसको remove भी कर सकते, अगर time mistake हो गया, पर अभी मैं इसको नहीं करा क्यों कि हमें यह चाहिए, okay कर दिया, तो यह हमारे हो गए keyboard shortcuts, तो अब भी आपने कहा कि नहीं, नहीं का, तो अब क्या ही है, इंड़ाइ, इस एजी यार,